गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो में हम लैमिएसी फैमिली के टिपिकल प्लांट के बॉटनिकल डिस्क्रिप्शन के बारे में बात करेंगे। एक एग्जांपल देखिए। इस वीडियो में हम ओसिमम बेसिलिकम या तुलसी के, शाम तुलसी जो होती है, जिसको मरवा भी कहा जाता है, उसके बॉटनिकल कैरेक्टर्स के बारे में हम बात करेंगे डिटेल से। तो ये जो प्लांट होता है ओसिमम बेसिलिकम, जिसको कि स्थानीय भाषा में लोकल भाषा के अंतर्गत श्याम तुलसी या मरवा भी कहा जाता है, जो कि सभी घरों में या उद्यानों में देखने को मिलता है। इसका जो प्रकृति और आवास होता है, जो हैबिट और हैबिटेट की अगर हम बात करें तो ये जो ओसिमम वेसिलिकम या जो श्याम तुलसी है वो बहुवर्षीय होती है। बहुवर्षीय का मतलब इसका जो जीवन काल होता है उसको समाप्त होने में लगभग दो से ज़्यादा, दो से तीन वर्ष लगते हैं। और इसमें एक विशेष प्रकार की स्मेल आती है, सुगंधित होता है ये, और अति शाखित शाख प्रकार का होता है, बहुत अधिक शाखाएँ पाई जाती हैं, अति शाखित शाख होता है। इसके अलावा जो इसमें मूल होती है, जो रूट पाई जाती है, वो शाखित मूसला जड़ पाई जाती है। शाखित मूसला जड़ का मतलब है कि ऐसी जड़ जो कि मूलांकुर से विकसित होने वाली जो मूल होती है उसे मूसला जड़ कहा जाता है, जो कि मुख्य शाखा में और अनेक शाखाओं में विभाजित रहती है, उसे शाखित मूसला जड़ कहा जाता है। तो इस प्रकार की जड़ या रूट पाई जाती है मरवे के अंदर, मरवा। और इसका जो स्टेम होता है वो धुर प्रकार का होता है, इरेक्ट होता है, शाखित प्रकार का होता है, शाखाएं पाई जाती हैं, चतुष्कोणीय होता है, काष्ठीय प्रकार का स्टेम होता है, ठोस होता है, सॉलिड होता है। और जो शाखाएं होती हैं इसके अंदर वो रोमिल प्रकार की शाखाएं पाई जाती हैं, मतलब कि जो शाखाओं के ऊपर एक विशेष प्रकार के रोम्स प्रेजेंट होते हैं और वो जो शाखाएं होती हैं उनमें कभी-कभी बैंगनी कलर भी देखने को मिलता है या कलरफुल होती हैं। इसमें जो पत्तियां पाई जाती हैं, लीफ जो पाई जाती हैं शाम तुलसी के अंतर्गत, वो सरल प्रकार की पत्तियां होती हैं, सैवरंत होती हैं। सैवरंत का मतलब एक वृंत की सहायता से मुख्य तने पर और शाखाओं पर लगी रहती हैं। उसके अलावा अनअनुपर्णी प्रकार की होती हैं पत्तियां। अनअनुपर्णी का मतलब अनुपर्ण अनुपस्थित होते हैं, एक्स स्टिपुलेट प्रकार की होती हैं। इनका जो विन्यास होता है, जो अरेंजमेंट होता है तने के ऊपर, वो सम्मुख व क्रॉसित प्रकार का अरेंजमेंट पाया जाता है। सम्मुख प्रकार का अरेंजमेंट का मतलब होता है कि जो पर्व संधि होती है, प्रत्येक पर्व संधि पर दो पत्तियां जोड़े के रूप में, पेयर के रूप में पाई जाती हैं और आमने सामने विकसित होती हैं। वहीं सम्मुख और क्रॉसित का मतलब होता है कि जो पत्तियां का जो जोड़ा होता है, जो पेयर होता है, वो अपने से ऊपर वाली पत जोड़े से और अपने से नीचे वाले जोड़े से समकोण पर स्थित होता है। जैसा कि आप स्लाइड के अंदर देख सकते हैं।
इसके अंतर्गत आप लीफ का अरेंजमेंट देख सकते हैं कि इसमें सम्मुख और क्रॉसित प्रकार का अरेंजमेंट पाया जाता है। जैसे कि इसका जो टिपिकल प्लांट है जो कि ए से हम देख रहे हैं इसमें जो पत्तियों का अरेंजमेंट है वो सम्मुख सम्मुख क्रॉसित प्रकार का अरेंजमेंट पाया जाता है। पत्तियाँ अपने ऊपर वाले जोड़े से जो नीचे वाले जोड़े से पत्तियाँ समकोण पर लगी हुई हैं और जो पत्तियाँ होती हैं वो दांतेदार होती हैं, निश्चिताग्र प्रकार की होती हैं, ग्रंथिल प्रकार की पत्तियाँ पाई जाती हैं। उसके अलावा जो इसमें विन्यास पाया जाता है वो यूनिकोस्टेड रेटिकुलेट वेनेशन देखने को मिलता है। एक सिरीय जालिकावत सिराविन्यास पाया जाता है तुलसी में। जो पुष्पक्रम होता है इसके अंतर्गत कूट चक्रक प्रकार का पुष्पक्रम पाया जाता है। प्रत्येक चक्र में छः से दस पुष्प होते हैं जो कि उनमें सुगंधित होते हैं। कूट चक्रक प्रकार का जो पुष्पक्रम होता है वो एक विशेष प्रकार का पुष्पक्रम होता है जो कि लेबियटी या लेमियसी फैमिली के आ, का एक प्रारूपिक या विशिष्ट लक्षण है। इस प्रकार का जो पुष्पक्रम होता है इसमें एक विशेष प्रकार का ससीमाक्ष पुष्पक्रम पाया जाता है। इसमें जो पुष्पावली वृंत की जो पर्व संधियों पर सम्मुख क्रम में कुटिल एक शाखी ससीमाक्ष छोटे पुष्पक्रम विकसित होते हैं और प्रत्येक और पुष्पों की संख्या तीन होती है, अर्थात एक पर्व संधि पर कुल छः पुष्प पाए जाते हैं। तो इस प्रकार का जो पुष्पक्रम होता है उसे कूट चक्रक या वर्टिसलेस्टर प्रकार का पुष्पक्रम कहा जाता है। तो ये इस प्रकार का पुष्पक्रम पाया जाता है श्याम तुलसी के अंतर्गत। जो पुष्प होते हैं वो सैवरंत होते हैं, सहपत्री प्रकार के होते हैं, छोटे होते हैं, पूर्ण होते हैं, उभयलिंगी प्रकार के होते हैं, एक व्यास समिति पाई जाती है, अधोजायांगी होते हैं और पुष्प का जो कलर होता है वो लाइट पर्पल हल्के बैंगनी प्रकार के पुष्प पाए जाते हैं श्याम तुलसी के, श्याम तुलसी में। इसमें जो बाह्यदल पुंज होते हैं, जो कैलिक्स होते हैं वो संख्या में पाँच होते हैं, संयुक्त होते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़े रहते हैं, वही द्विओष्ठ के प्रकार के होते हैं, बाइलेबिएट प्रकार के पुष्प पाए जाते हैं, सॉरी बाह्य दलपुंज पाए जाते हैं और दलाब होते हैं। ये बाह्य दलपुंज होते हैं जो पेटलॉइड प्रकार के होते हैं। जो पश्च ओष्ठ जो होता है, जैसा कि हमने पहले वीडियो में बात की थी, बाइलेबिएट का मतलब मैंने आप लोग को समझाया था। जो पश्च ओष्ठ होता है, जो पोस्टीरियर लिप होता है वो चौड़ा होता है, नाभाकार प्रकार का होता है, बोट शेप्ड होता है, जैसा कि आप स्लाइड के अंदर भी देख सकते हैं। और अग्र ओष्ठ एक बटा चार छोटी पाली युक्त होता है और उसका जो विन्यास होता है वो कोर शादी प्रकार का विन्यास पाया जाता है। जो दलपुंज होते हैं, जो कोरोला होते हैं, वो भी संख्या में पाँच होते हैं, गैमेपेटलस होते हैं, बाइलेबिएट प्रकार के होते हैं। अग्र ओष्ठ चार पालियों युक्त होता है और उसमें इम्ब्रिगेट प्रकार का विन्यास पाया जाता है, कोर शादी प्रकार का विन्यास पाया जाता है। वही एंड्रोशियम की बात करें, अगर हम पुमंग की बात करें तो जो इसमें पुंकेसर होते हैं चार होते हैं, पृथक पुंकेसरी होते हैं, द्विदीर्घी होते हैं, डायडायनामस प्रकार के पुंकेसर पाए जाते हैं, दलग्न होते हैं, जो जो पुंकेसर होते हैं वो दल के साथ लगे रहते हैं, परागकोश द्विकोष्ठ के प्रकार का होता है, अंतर्मुखी होता है, पृष्ठलग्न होता है, डॉर्सीफिक्स्ड प्रकार का पुष्पक्रम पाया जाता है। सॉरी डॉर्सीफिक्स्ड प्रकार का एंड्रो पुंकेसर पाए जाते हैं। जो गाइनोशियम होता है वो बाइकार्पलरी प्रकार का होता है, द्विअंडपी होता है, युक्तांडपी होता है। जो कार्पल्स होते हैं एक दूसरे के साथ जुड़े रहते हैं। अंडाशय शुरू में द्विकोष्ठकी होता है, बाइलोकुलर होता है, परंतु बाद में उसमें आभासी पट फॉल्स सेप्टम बन जाने के कारण चतुष्कोण चतु चतुष्कोष्ठकीय टेट्रालोकुलर प्रकार का गाइनोशियम देखा जाता है। और उच्चवर्ती होता है, सुपीरियर प्रकार का होता है, एक्साइल प्रकार का विन्यास पाया जाता है। जो वर्तिका वर्तिका जो होती है वो गाइनोबेसिक होती है, अर्थात अंडाशय के आधारीय भाग से विकसित होती है। और जो वर्तिकाग्र होता है वो द्विशाखित होता है, स्टिग्मा वाइफिड प्रकार का स्टिग्मा पाया जाता है शाम तुलसी के अंदर। फ्रूट जो होता है वो साइजोकार्पिक या चार नटलेट प्रकार का फ्रूट या फल पाया जाता है Ocimum बेसिलिकम के अंतर्गत। तो ये इसके वानस्पतिक लक्षण कंप्लीट होते हैं।